दोस्तों 2023 खत्म ही होने वाला है एंड ईवी सेल्स के रिपोर्ट की बात करें तो 2023 में जून के बाद इतनी ज़्यादा ईवी सेल नहीं हुए क्योंकि इंडियन मार्केट में फेम टू की सब्सिडी जून के बाद काफ़ी कम हुई थी। लेकिन 2024 में नए Electric Scooter उतने ही आने वाले जितने आपको फेम थ्री की नई सब्सिडी इसमें मिलने वाली है। सिर्फ पांच Electric Scooter और मोस्टली कस्टमर इसके लिए रुके हैं। तो 2024 में अगर आपका प्लानिंग है ईवी लेने का तो ये वीडियो आपके लिए, ये टॉप ईवीज 2024 में बूम करने वाले हैं। सो एब्सोल्युटली इस वीडियो को एंड तक जरूर देखना। सबसे पहले जो भी ईवी के बारे में बात करेंगे उसकी 10 ईयर तक आपको बैटरी लाइफ मिलने वाली है, रिमूवेबल एंड स्वैपेबल बैटरी मिलने वाली है। सभी के आपको सर्विस भी अच्छी मिलेगी, ऐसा नहीं कि हम ये टॉप पर बता रहे हैं बट सर्विस भी आपको अच्छी मिलेगी। 120 किलोमीटर से लेकर 300 किलोमीटर तक रेंज देने वाली Electric Scooter के बारे में बात करने वाले हैं। सो आपको ऑप्शन काफी मिलने वाले। So without any waste time let's start this video. देखो यार, सबसे पहले पांच नंबर पर जो Electric Scooter है जो अभी 2023 के एंडिंग से इनका प्रोडक्शन वगैरह चालू होने वाला है, गोगोरो इलेक्ट्रिक। गोगोरो इलेक्ट्रिक जो है ग्लोबल प्लेयर है, इंडिया के बाहर इन्होंने काफी अच्छा फंड इन्होंने इकट्ठा किया है। जैसे इंडियन मार्केट में ओला इलेक्ट्रिक है वैसा ही यहाँ पर गोगोरो इलेक्ट्रिक टॉप पर आता है। तो इनका पूरा प्लानिंग वगैरह सेट हो चुका है। इंडियन मार्केट में इन्होंने पार्टनरशिप भी कर दी है और इनका Electric Scooter का प्रोडक्शन महाराष्ट्र में होने वाला है। सबसे पहले बात करते हैं गोगोरो Electric Scooter क्यों लेनी चाहिए, इसके लिए क्या अच्छे पॉइंट है। फर्स्ट तो आपको स्वैपेबल बैटरी मिलने वाली है। बैटरी की लाइफ जैसे मैंने स्टार्टिंग में बोला कि 10 साल तक तो मिलेगी ही मिलेगी, वैसा कुछ सीन है। गोगोरो के पास गाइज एक्सपीरियंस काफी है, इसलिए इन्होंने जो बैटरी पर जो काम किया है वो अभी तक इंडियन मार्केट में कोई भी ब्रांड कर नहीं पाया है, इसलिए बैटरी लाइफ तो आपको अच्छी मिलेगी। स्वैपेबल कर सकते हो, रिमूवल है, 6 सेकेंड में आप फुल बैटरी ले सकते हो। क्वालिटी सेल्स इन्होंने यूज किए हैं, सो सेफ्टी भी काफी है। और मेनली बात आती है प्राइसिंग के बारे में, तो प्राइसिंग भी इसकी अच्छी रहेगी क्योंकि ये जो है टॉप पर आता है। सो ओला इलेक्ट्रिक के प्राइसिंग के आसपास ही गोगोरो Electric Scooter की प्राइसिंग शुरू होगी। एंड रेंज की बात करें तो इस Electric Scooter में आपको ऑप्शन मिलते हैं single battery and dual battery. Single battery में आपको 90 किलोमीटर से लेकर 100 किलोमीटर तक रेंज मिल सकती है एंड डुअल बैटरी में 180 किलोमीटर तक रेंज देखने को मिल सकती है। और गाइस धीरे धीरे इन्होंने जो अपना काम करना चालू कर दिया है, तो एब्सोल्युटली 2024 में ये भी Electric Scooter brand Indian market में बूम करने वाला है। नेक्स्ट Electric Scooter के बारे में बात करते गाइस, वो है बजाज की तरफ से चेतक Electric Scooter, जो कि अपकमिंग में बीएलडीसी मोटर में आने वाली है। सबसे पहले बजाज जो है ट्रस्टेड ब्रांड है, बिल्ड क्वालिटी आपको मेटल की मिलती है, इसलिए आपको बॉडी की लाइफ जो है Electric Scooter की वो आपको आराम से जो पेट्रोल स्कूटर की रहती है स्ट्रांग बॉडी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाती है, सेफ्टी भी है। लेकिन यार इसमें काफी कस्टमर को लग रहा था कि इसकी यार प्राइसिंग थोड़ी सी ज्यादा है, इसलिए कंपनी ने यहाँ पर जो है बीएलडीसी मोटर पर काम करना चालू कर दिया है। एंड ये टेस्टिंग इमेज भी आप स्क्रीन पर देख सकते हो। ऑटो हेल्पर मराठी ब्लॉग्स पर इन्होंने आर्टिकल भी डाला है।
एक्चुअली सब सेम ही रहेगा, सिर्फ मोटर जो है BLDC motor and mid drive motor ऐसा कुछ आपको ऑप्शन देखने को मिलेगा। सो आप बोल सकते हो कि अंडर वन लाख रुपीज में भी इसकी प्राइसिंग रह सकती है। अच्छा खासा ब्रांड है। सभी कस्टमर का फीडबैक की बात करें तो बजाज चेतक Electric Scooter के साथ बेस्ट आपको यहाँ पर जो है फीडबैक कस्टमर का मिलता है। और नॉर्मल स्कूटर ज्यादा फीचर्स नहीं जैसे कि ओला इलेक्ट्रिक वगैरह में आते हैं। सो फैमिली स्कूटर है, कोई भी इसको यूज कर सकता है। लॉन्च टाइम की बात करें तो इंडियन मार्केट में टेस्टिंग जो इनकी फाइनली चालू है 2024 के स्टार्टिंग में ही आपको ये Electric Scooter इंडियन मार्केट में देखने को मिल सकती है। उसके बाद नेक्स्ट Electric Scooter के बारे में बात करते हैं। उससे पहले यार वीडियो आपने यहाँ तक देख लेते हो यार प्लीज प्लीज यार सब्सक्राइब और इस वीडियो को लाइक जरूर करना। 5000 लाइक्स का टारगेट है एंड सब्सक्राइब ही नहीं करते गाइज आप। यूट्यूब पे हम सबसे हटके कंटेंट बनाने की कोशिश करते तो यार प्लीज सपोर्ट करना भी ना भूलिए। तो नेक्स्ट Electric Scooter है टीवीएस की तरफ से iQube S T. So guys finally काफी टाइम के बाद टीवीएस जो है अपनी ज्यादा रेंज की Electric Scooter को लॉन्च करने वाला है। 2023 में ही आने वाली थी, बट इन्होंने जो है iQube and iQube S model पे ज्यादातर फोकस किया। अभी इनका सेल्स रिपोर्ट जो है टॉप 10 में 2 नंबर पर आती है। तो कस्टमर की जो रिक्वायरमेंट है थोड़ी सी रेंज बढ़नी चाहिए, फीचर्स थोड़े से बढ़ने चाहिए, इसके हिसाब से TVS iQube S T already ये Electric Scooter लॉन्च हो चुकी है, शोकेस वगैरह हो चुकी है, बस इसका प्रोडक्शन वगैरह ही पेंडिंग है। सो फाइनली फाइनली 2024 के फर्स्ट क्वार्टर में आपको ये Electric Scooter देखने को मिलेगी ही मिलेगी। और गाइज ऑलरेडी काफी सारे कस्टमर को इस Electric Scooter के बारे में पता भी होगा। 140 किलोमीटर तक रेंज मिल जाती है, डिस्प्ले बड़ा मिलता है, लुक वगैरह सेम ही है, छोटे मोटे कुछ चेंजेस इन्होंने किए हैं, नए जनरेशन की थोड़ी सी Electric Scooter हो जाती है। अगर हम प्राइसिंग की बात करें तो पहले के मॉडल के हिसाब से 30,000 से लेकर 35,000 तक एक्स्ट्रा आप लगा सकते हो, लेकिन फेम 3 की नई सब्सिडी आने के बाद इसकी प्राइसिंग और भी लेस देखने को मिल सकती है, क्योंकि गवर्नमेंट की फेम 2 की सब्सिडी खत्म ही होने वाली है। सो डेफिनेटली 2023 खत्म होने के बाद 2024 में नई सब्सिडी का आप लाभ उठा सकते हो। सो अगर आपको एक अच्छे ब्रांड की ईवी चाहिए, क्वालिटी सर्विस चाहिए, तो आप टीवीएस iQube ST के लिए भी वेट कर सकते हो। उसके बाद यार बात करते हैं अभी 2 नंबर Electric Scooter के बारे में। होंडा की फर्स्ट Electric Scooter आप इसको बोल सकते हो, जो कि 100% तो नहीं बट 90% ये कंफर्म है कि एक्टिवा के लुक के साथ आपको होंडा की ये Electric Scooter देखने को मिल सकती है। क्योंकि यार होंडा जो एक ट्रस्टेड ब्रांड है, इनके पास काफी कस्टमर है एंड ट्रस्ट होने की वजह से सभी कस्टमर जो है होंडा की Electric Scooter ले सकते हैं। जैसे कि यार अदर ईवीज ब्रांड के बारे में बात करें, उससे ज्यादा ट्रस्ट आपको होंडा की ब्रांड पर काफी कस्टमर का देखने को मिलता है। सो डेफिनेटली आपको फर्स्ट तो आपको बैटरी मिलेगी होंडा की ऑफिशियली बैटरी जो बाहर की कंट्रीज पर होंडा प्रोवाइड करता है। तो same guys Honda and Gogoro Indian market में ही अपने बैटरी को बूम करने वाले, सबसे ज्यादा लाइफ आपको होंडा एंड गोगोरो की बैटरी की आपको लाइफ देखने को मिलने वाली है। रेंज की बात करें तो आपको सेम जैसे कि गोगोरो में one battery and dual battery दो ऑप्शन आपको देखने को मिल जाते हैं। तो 100 किलोमीटर तक मिनिमम रेंज देखने को मिलेगी ही मिलेगी एंड मैक्सिमम अगर डुअल बैटरी लेते हो तो 180 किलोमीटर या 160 किलोमीटर तक आपको रेंज देखने को मिलेगी। एंड होंडा के जो सीईओ है उन्होंने पिछले इवेंट में बताया था 2023 के एंडिंग तक ही हम इसके ऊपर काम करना, अपडेट्स डालना शुरू करेंगे। फाइनली फर्स्ट क्वार्टर में 2024 के होंडा की इस Electric Scooter को हम लॉन्च करने वाले हैं। और होंडा के पास गाइज कस्टमर भी है, एक्सपीरियंस भी है Electric Scooter का, बैटरीज का, कि यार कैसे जो इसका पूरा परफॉर्मेंस निकालना है, अच्छी रेंज निकालनी है, अच्छे फीचर्स कस्टमर को प्रोवाइड करने हैं एंड मेनली यार प्राइसिंग, जो प्राइसिंग रहेगी वो आप बोल सकते हो जो ट्रस्टेड ब्रांड की ईवी है, जैसे टीवीएस हो गई, बजाज हो गई या हीरो मोटोकॉर्प की विडा हो गई, उसके आसपास इसकी प्राइसिंग रहेगी। बट डेफिनेटली गाइज ये एक बात है कि यार होंडा की जो Electric Scooter रहेगी उसमें आपको क्वालिटी सेल्स यूज होने वाले हैं। बैटरीज में जो बड़ा कंपोनेंट होता है बैटरी, वो आपको सबसे ज्यादा लाइफ देने वाली है, ये तो आप बात लिख के रख दो। सो अगर आपको वन टाइम इन्वेस्टमेंट में कोई ईवी लेनी है तो आप होंडा की इस Electric Scooter के लिए वेट कर सकते हो। उसके बाद नेक्स्ट Electric Scooter के बारे में बात करते हैं। नंबर वन पर हमने इसको रखा है रिवॉट मोटर्स की तरफ से rivot nx 100। ये Electric Scooter पिछले महीने ही लॉन्च हो चुकी है। आने वाले टाइम में चार पांच महीनों में इसकी डिलीवरी भी चालू होने वाली है। सबसे पहले इसकी जो प्राइसिंग है वो नब्बे हजार रुपए से शुरू होती है एंड रेंज जो मिलती है वो आपको ऑप्शनली 100 kilometre, 200 kilometre and 300 kilometre तक रेंज देखने को मिल जाती है। एंड उसमें ऑप्शनली आप जो है एक्स्ट्रा रेंज भी लगा सकते हो, एल एफ बैटरी मिल जाती है। और ऑलरेडी काफी सारे कस्टमर को पता भी होगा बैंगलोर बेस्ड ये कंपनी है रिवॉट मोटर्स। फीचर्स भी आपको नई जनरेशन के मिलने वाले, सबसे हटके लुक मिलने वाला है। एंड ऑलरेडी हमने इस पर काफी वीडियोस भी बनाए हैं जो कि आप हमारे चैनल पर जाकर चेकआउट कर सकते हो। डेफिनेटली आपको इस चैनल पर नया कुछ हटके कंटेंट देखने को मिल जाता है, तो यार प्लीज प्लीज यार सब्सक्राइब भी चैनल को जरूर से जरूर करना। और रिवॉट मोटर्स की इस Electric Scooter में एल एफ बैटरी यूज की है तो लाइफ साइकिल भी आपको अच्छे मिलने वाली है, सेफ्टी भी बढ़ जाती है। सो ये कुछ पांच Electric Scooter है जो कि आने वाले टाइम में आपके लिए बेस्ट रह सकते हैं। दस साल तक के लिए बैटरी में आपको कोई भी इश्यू देखने को नहीं मिलने वाला है। दस साल तक आराम से आप जो है नो टेंशन रह सकते हो। इन पांचों में से गाइज आपको कौन सी Electric Scooter अच्छी लगी, क्यों अच्छी लगी, कमेंट में जाकर जरूर से जरूर बताइए। सो गाइज चलिए यार मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ हटके नए कंटेंट वीडियो के साथ।